Hello everyone, welcome back to our channel. So हमने लास्ट वीडियो में फ्रॉम जेमडाहेलाइड से प्रेपरेशन की थी ALDEHYDES की और KETONES की। सो इस वीडियो में हम उसके आगे सिर्फ और सिर्फ ALDEHYDES की प्रेपरेशन को स्टडी करेंगे। सो हमारे पास सबसे पहले प्रेपरेशन है रोजनमंड रिएक्शन। कौन सी? रोजनमंड रिडक्शन। सो इसमें क्या होगा, देखो हमने एसिड क्लोराइड लिया। एसिड क्लोराइड मतलब जैसे एच सी एल होता है ना, वैसे ही हमने क्या ले लिया, R C C L O, R C R C C L O, ठीक है। अब इसके बाद इसमें हमने हाइड्रोजन को ऐड किया in the presence of palladium और बेरियम सल्फेट की प्रेजेंस में, ठीक है। अब हमने क्या किया, देखो यहाँ से क्लोरीन को बस रिमूव कर दो और इसकी जगह पे हाइड्रोजन आ जाएगा। अब यहाँ पे दो हाइड्रोजन थे, एक तो यहाँ चला गया, ठीक है। अब कितने बचे यहाँ पे, वन, और यहाँ पे क्लोरीन बच गई। सो ये क्या करेंगे, आपस में बॉन्ड बनाएंगे। सो क्या बन जाएगा, एच सी एल। सो आप नेम से ही लर्न कर सकते हो, फ्रॉम एसिड क्लोराइड्स, एसिड, हमें एसिड चाहिए, एसिड कौन सा होता है फेमस, एच सी एल। सो हमें कौन सा चाहिए होगा, R C C L O चाहिए होगा, ठीक है। अब हमने एच कहाँ से आएगा, हाइड्रोजन से आएगा, राइट। सो आप नेम से लर्न कर सकते हो। इसके बाद किया, यहाँ पे हमने वैल्यू पुट कर दी, आर की जगह सी एच थ्री पुट कर दिया, बस आर की जगह पे सी एच थ्री ऐड किया, बाकी सारी रिएक्शन सेम है। इसके बाद देखो यहाँ पे सी एच थ्री पुट किया, यहाँ पे बेंजीन रिंग को पुट कर दिया, यहाँ पे भी बेंजीन रिंग को, बाकी सारे का प्रोसेस क्या है, सेम है, राइट। इसके बाद हमारे पास है नेक्स्ट रिएक्शन। देखो यहाँ पे हमने एक पॉइंट लर्न करना है, formaldehyde can't be prepared as corresponding formyl chloride is unstable. हम फॉर्मेल्डिहाइड की प्रिपरेशन नहीं कर सकते क्योंकि जो फॉर्माइल क्लोराइड है वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है। देखो हमने यहाँ पे सल्फर का यूज़ किया, क्यों किया, ताकि जो हमारा कैटलिस्ट है, सल्फर को ऐड करके हम क्या करते हैं, जो कैटलिस्ट है उसको हमने पॉइजन कर दिया, ठीक है। क्यों, ताकि जो ALDEHYDES हमें बना वो आगे उसकी रिएक्शन ना हो। अगर आगे रिएक्शन होगी तो हमें पता है ACIDS मिलेंगे ना हमें। सो हमने यहाँ तक उसको रोकना था, तो हमने क्या किया, उसमें सल्फर ऐड किया, ठीक है। सेम यहाँ पे वही लाइन लिखी भी है मैंने, catalyst is poisoned by adding little sulphur prevent further reduction of ALDEHYDES, ठीक है। इसके बाद आ गई हमारे पास स्टीफन्स रिडक्शन। स्टीफन रिडक्शन क्या होता है, देखो अल्काइल साइनाइड से हम क्या बनाएंगे, ALDEHYDES बनाएंगे। अल्काइल साइनाइड से हम ALDEHYDES बनाएंगे। सो हम इस मेथड से KETONES नहीं बना सकते। हमारे पास फर्स्ट एग्जाम्पल है, हमने मिथाइल साइनाइड लिया C H three C triple bond N. हमें पता ही है कि एन के साथ ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, राइट। सो हमने इसमें टू एच ऐड किया in the presence of H C L, dry ether और S N C L two. So अब क्या हुआ यहाँ पे देखो, यहाँ पे कार्बन और नाइट्रोजन के साथ ट्रिपल बॉन्ड था, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया, और इस कार्बन के साथ और इस नाइट्रोजन के साथ क्या आ गया, हाइड्रोजन ऐड हो गया। सो इसके बाद हमने इसका हाइड्रोलिसिस किया, यानी वाटर ऐड किया इसमें।
वाटर एच टू ओ, जो ऑक्सीजन है वो तो इस वाले पार्ट के साथ ऐड हो जाएगी, यहाँ पे देख लो। अब यहाँ क्या बचा है, एन एच। अब ये वाले टू हाइड्रोजन इस, इसके साथ ऐड हो गए, यहाँ पे पहले वन था, अब यहाँ पे टू ऐड हो गया, सो कितने बन गए, एन एच थ्री, अमोनिया बाहर निकल जाएगा, राइट। इसके बाद सेम एग्जाम्पल है, अगर हमने सी एच थ्री की जगह बेंजीन रिंग ले ली, यहाँ पे पहले ट्रिपल बॉन्ड था, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो जाएगा। अब डबल बॉन्ड से सी एच के साथ क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन, एन एच के साथ क्या आ जाएगा, टू हाइड्रोजन, सो अमोनिया बन जाएगा। अब इसके बाद आ गया हमें एक माइल्ड, इसके बाद हमारे पास माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है एक हमारे पास डाइबल एच। क्या है, डाइबल एच, इसकी फुल फॉर्म है डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, इसका ये फॉर्मूला है। हम इसको यूज़ कर सकते हैं इसी रिएक्शन में, सेम रिएक्शन होगी। देखो हमने लो टेम्परेचर लेना है, क्यों, क्योंकि अगर लो टेम्परेचर होगा तो जो रिड्यूसिंग एजेंट है उसकी रिएक्टिविटी कम हो जाएगी, और इससे क्या होगा, जो हमारा एल्डिहाइड है वो अल्कोहल्स में जो उसकी रिडक्शन है वो नहीं होगी, वहाँ तक ही वो, अ, रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। सो इसमें हमने एग्जाम्पल ले ली, आर सी एन ले लिया, सो आर सी एन ले लिया, सिंपल ये ऐड किया सारा कैटलिस्ट हमने टेम्परेचर। सो इसमें क्या होगा, ए-, बस एन रिमूव हो जाएगा, एन को रिमूव कर दिया हमने और उसकी जगह क्या आ जाएगा, सी एच ओ। इसके बाद सेम रिएक्शन है हमारे पास। नेक्स्ट अगर हमारे पास एस्टर हो तो हम बाकी सारा रिएक्शन सेम है, यहाँ से ये वाला प्रोडक्ट रिमूव कर दो, ठीक है, बाकी सारा सेम लिख दिया, सी ओ था ना, बस इसमें एच ऐड कर दो, सी एच ओ बन जाएगा, राइट। इसके बाद आ गया हमारे पास फ्रॉम एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, टोलुइन की ऑक्सीडेशन कर सकते हैं। टोलुइन क्या होती है, बेंजीन बेस सी एच थ्री, किसकी प्रेजेंस में करेंगे, alkaline K M N O four. So C H three था, यहाँ से हाइड्रोजन को रिमूव कर दो, सी एच ओ ऐड हो जाएगा। अब दोबारा से इसमें ओ ऐड कर दो, ऑक्सीडेशन कर दो, सी एच ओ था, इसमें एक और ऑक्सीजन ऐड हो जाएगी, राइट। अब इससे तो हमें देखो यहाँ पे हमें बेंजल्डिहाइड तो मिला, लेकिन उसके बाद फिर से उसकी क्या होगी, ऑक्सीडेशन अपने आप होगी और हमें क्या मिल गया, बेंजोइक एसिड मिल गया। अगर हमें सिर्फ और सिर्फ ALDEHYDES चाहिए तो हम क्या करेंगे, देखो हम यूज़ करेंगे क्रोमिक ऑक्साइड का इन एसिटिक एनहाइड्राइड। मतलब हमने टोलुइन ली और हमने कौन सा, अ, कैटलिस्ट यूज़ किया, सी आर ओ थ्री, ये वाला टेम्परेचर, और C H three C O two times oxygen, ये हमने यूज़ किया। अब देखो यहाँ से दो हाइड्रोजन को रिमूव कर दो, कितने, माइनस टू एच कर दो, ठीक है। अब ये वाला जो हमारे पास था ना, इसको हम उल्टा करके लिख दो, यानी ओ, पहले ओ लिख दो, देन सी ओ, फिर सी एच थ्री। अब यहाँ पे टू था, पूरे पे क्या लगा दो, टू चार्ज, यानी यहाँ से हमने एच टू को रिमूव किया, उसकी जगह ये सारा प्रोडक्ट को लिख दो।
अब सेम वही चीज़ करनी है, सारा फिर से रिमूव कर दो, ठीक है, हाइड्रोलिसिस कर दो इसका, और यहाँ पे क्या आ जाएगी, ऑक्सीजन आ जाएगी, और ये सारा क्या बन जाएगा हमारे पास, साइड प्रोडक्ट बन जाएगा, right. So this was all for this video. Thank you so much for watching till here. Do like, share and subscribe for more such videos. अगर आपको कोई भी डाउट है so you can tell me down in the comments below.